Hello students, myself doctor M A Ansari और आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए पॉलीमर्स लेक्चर नंबर फोर। और आज के लेक्चर नंबर फोर में हम डिस्कस करेंगे पॉलीमराइजेशन के बेसिस पर पॉलीमर्स का क्या-क्या क्लासिफिकेशन हो सकता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं polymers classified based on polymerization. देखिए, पिछले कुछ वीडियो लेक्चर्स में हम लोग पॉलीमर्स के क्लासिफिकेशन के बारे में डिस्कस भी कर चुके हैं और आज के लेक्चर में हम पॉलीमराइजेशन के बेसिस पर पॉलीमर्स का क्या-क्या क्लासिफिकेशन है उसके बारे में देखेंगे। तो देखिए, स्टार्ट करते हैं classification based on mode of polymerization. Polymers जो हैं वो दो कैटेगरी में डिवाइड किए जा सकते हैं। पहला होगा हमारा एडिशन पॉलीमराइजेशन और दूसरा होगा हमारा कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन। और जो एडिशन पॉलीमर्स होता है या एडिशन पॉलीमराइजेशन होता है उसी को हम चेन ग्रोथ पॉलीमराइजेशन भी बोलते हैं या चेन ग्रोथ पॉलीमर्स भी बोल सकते हैं। इसी तरीके से जो कंडेंसेशन पॉलीमर्स होते हैं उनको हम स्टेप ग्रोथ पॉलीमर्स या स्टेप ग्रोथ पॉलीमराइजेशन भी बोल सकते हैं। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं एडिशन पॉलीमर्स को। एडिशन पॉलीमर्स या चेन ग्रोथ पॉलीमर्स क्या होते हैं? मोनोमर्स आर एल्कीन मीन्स क्या, ईथीन्स, ईटीसी कोई भी हो सकता है एल्कीन में, और एल्काइनिल एरीन्स जिसको हम लोग स्टाइरीन बोलते हैं, ये मोनोमर्स हमारे होंगे। इन मोनोमर्स को लेकर के हम क्या करेंगे, एडिशन पॉलीमराइजेशन कराएंगे। आप लोग आगे इसको देखेंगे। तो पहले देखते हैं एडिशन polymer की डेफिनेशन क्या होगी। Polymers are formed by the combination of many similar monomers or many two different monomers are called addition polymerization या additionpolymers. तो ऐसे पॉलीमर्स जो किसी एक ही मोनोमर्स के कॉम्बिनेशन से बने होंगे या टू डिफरेंट टाइप के मोनोमर्स में बहुत सारे मोनोमर्स से बने होंगे तो उसको हम बोलेंगे एडिशन polymer. क्या बोलेंगे? Addition polymer. और ये जो एडिशन पॉलीमराइजेशन होता है, एडिशन पॉलीमराइजेशन में जनरली बाई प्रोडक्ट का फॉर्मेशन नहीं होता है। एडिशन पॉलीमर जो होते हैं वो अपने आप में दो तरीके के हो सकते हैं, एक तो हो सकते हैं होमोपॉलीमर्स और दूसरे हो सकते हैं कोपॉलीमर्स, या इसी को हम लोग हेट्रोपॉलीमर्स भी बोल सकते हैं, हेट्रोपॉलीमर्स या कोपॉलीमर्स। तो अब हम देख रहे हैं कि होमोपॉलीमर्स क्या-क्या हो सकते हैं, होमोपॉलीमर कब बोलेंगे और हेट्रोपॉलीमर कब बोलेंगे। होमो का मतलब होता है सेम, होमो का मतलब होता है सेम। जैसा कि अभी डेफिनेशन में पढ़ा, अगर सेम टाइप का मोनोमर है जिसकी रिपीटिंग यूनिट से कोई polymer बन रहा है तो उसको हम बोलेंगे होमोपॉलीमर। और अगर दो डिफरेंट मोनोमर से मिलकर के कोई एक polymer बन रहा है तो उससे हम बोलेंगे हेट्रोपॉलीमर या कोपॉलीमर। तो होमोपॉलीमर देखते हैं, same type of molecules means monomers combined to form polymers is called homopolymer. Example आपका होगा polythene is produced by the combination of many ethylene C two H four, जिसको हम लोग आईयूपीएसी में इथीन भी बोलते हैं। इथीन मोनोमर होगा और इथीन के बहुत सारे मॉलिक्यूल्स कंबाइन करके एक polymer बनाएंगे जिसको हम पॉलीथीन बोलते हैं। पीछे हम देख भी चुके हैं और अभी हम आगे भी देखेंगे कि पॉलीथीन का फॉर्मेशन कैसे होता है।
दूसरा एग्जाम्पल हम देखते हैं पॉलीथीन। अब ये है आपकी पॉलीथीन, आप डायग्राम में देख सकते हैं पॉलीथीन। दूसरा एग्जाम्पल है आपका पॉली विनाइल क्लोराइड, जिसको शॉर्ट में हम पीवीसी बोलते हैं, जो पीवीसी पाइप्स बनाने में काम आता है। ये आप देख सकते हैं पीवीसी का डायग्राम। और तीसरा एग्जाम्पल है आपका टेफ्लॉन, टेफ्लॉन आप डायग्राम में देख सकते हैं। और चौथा एग्जाम्पल है आपका ऑर्लॉन, जिसको हम पी ए एन बोलते हैं, पॉली अक्राइलोनाइट्राइल ईटीसी। ये हमारे होमोपॉलीमर के एग्जाम्पल होंगे। आप ऑर्लॉन या पेन पी ए एन को डायग्राम में देख सकते हैं। ये है हमारा होमोपॉलीमराइजेशन का एग्जाम्पल और होमोपॉलीमर क्या होते हैं उसके बारे में। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं एडिशन polymer का दूसरा टाइप हेट्रोपॉलीमर, जिसको हम लोग कोपॉलीमर भी बोलते हैं। तो कोपॉलीमर किसको बोलेंगे? More than one type of molecules, मतलब monomers combine to form polymer. जब दो या दो से ज्यादा टाइप के, दो या दो से ज्यादा टाइप के मोनोमर्स आपस में कंबाइन करके एक polymer का फॉर्मेशन करते हैं तो उसे बोलते हैं हेट्रोपॉलीमर या कोपॉलीमर। एग्जाम्पल्स क्या-क्या होंगे? ब्यूना एस, ब्यूना एस रबर है, आप पीछे पढ़ चुके हैं इसके बारे में और आगे भी अभी हम लोग पढ़ेंगे। ब्यूना एस, ब्यूना एस एग्जाम्पल है किसका? एडिशन polymer के अंदर होमोपॉलीमराइजेशन का या हेट्रोपॉलीमराइजेशन का। तो ये एग्जांपल है हेट्रोपॉलीमराइजेशन का या हेट्रोपॉलीमर का, जिसका दूसरा नाम होता है कोपॉलीमर। ब्यूना एस, इसका मोनोमर होता है, क्योंकि ये दो टाइप के मोनोमर से कम से कम बना होगा। इसके दो मोनोमर कौन-कौन से होंगे? एक होगा आपका स्टाइरीन और दूसरा मोनोमर कौन सा होगा? वन थ्री ब्यूटाडाइन। एक होगा स्टाइरीन, दूसरा कौन सा होगा? वन थ्री ब्यूटाडाइन। अब अगला देखते हैं, तो इसमें अगला एग्जाम्पल है हमारे पास ब्यूना एन, ये भी एक रबर है ब्यूना एन। इसके मोनोमर क्या-क्या हो सकते हैं? इसको हम एनबीआर भी बोलते हैं, नाइट्राइल ब्यूटाडाइन रबर भी इसका पूरा नाम है एनबीआर का, नाइट्राइल ब्यूटाडाइन रबर। अब इसके मोनोमर क्या हो सकते हैं? पहला मोनोमर इसका होगा विनाइल साइनाइड। क्या है? विनाइल साइनाइड, ये कॉमन नेम है। अगर इसका आईयूपीएसी नेम लिखें हम तो हो जाएगा prop two ene nitrile, prop two ene nitrile. और इसका जो दूसरा मोनोमर होता है वो होता है वन कॉमा थ्री ब्यूटाडाइन। तो ये दो टाइप के मोनोमर से बना है, इसलिए ये भी एग्जाम्पल होगा आपका हेट्रोपॉलीमर का। तो ये था आपका हेट्रोपॉलीमर के बारे में आपने पढ़ा। अब हम देखते हैं कि इस पर क्या-क्या एमसीक्यू क्वेश्चंस हमसे पूछे जा सकते हैं, उनके बारे में डिस्कस करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following is not an addition homopolymer. कौन सा एडिशन होमोपॉलीमर नहीं है? पहला ऑप्शन है पीवीसी पॉलीविनाइल क्लोराइड जो आपने पढ़ा था, दूसरा ऑप्शन है ब्यूना एस, तीसरा ऑप्शन है आपका टेफ्लॉन और चौथा ऑप्शन है आपका पीएएन। आपको समझ में आ रहा होगा कि इसका आंसर ब्यूना एस होगा, क्योंकि ये होमोपॉलीमर का एग्जाम्पल नहीं है, ये हेट्रोपॉलीमर है।
अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 है what are the monomers of NBR। अभी आपने पढ़ा एनबीआर के मोनोमर्स क्या होंगे। पहला ऑप्शन है वन कॉमा थ्री ब्यूटाडाइन और दूसरा ऑप्शन है अक्राइलोनाइट्राइल और तीसरा ऑप्शन है इथाइलिन और चौथा ऑप्शन है आपका ए एंड बी बोथ। तो आपको पता है एनबीआर एक हेट्रोपॉलीमर है और ये दो मोनोमर से मिलकर के बना है। उन दोनों मोनोमर्स का नाम है वन कॉमा थ्री ब्यूटाडाइन और अक्राइलोनाइट्राइल। तो इसीलिए आपका आंसर सही होगा D, both A and B. तो आज के वीडियो लेक्चर में हमने पॉलीमराइजेशन के बेसिस पर पॉलीमर्स का क्या-क्या क्लासिफिकेशन हो सकता है और उसमें क्या-क्या एमसीक्यू क्वेश्चंस बन सकते हैं उनके बारे में डिस्कस किया। Thank you so much for watching the video.